बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, सर्दियों के मौसम में अक्सर ही शिकायत रहती है कि हाथों की उंगलियां थोड़ी थोड़ी सी फट जाती हैं और जो पाँव की एड़ियाँ हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा फट जाती हैं, परेशान करती हैं। तो आज हम एक ऐसी आसान सी ट्रिक आपसे शेयर करने वाले हैं जिसकी मदद से ना तो आपकी एड़ियाँ फटेंगी और ना ही हाथ आपके सख्त होंगे। हाथों के ऊपर जितने भी दाग और धब्बे हैं, इंशाल्लाह इस ट्रिक के साथ और इस तरीके के साथ दाग और धब्बे भी दूर होने वाले हैं, हाथ आपके सॉफ्ट होने वाले हैं और साथ ही साथ जो पाँव की एड़ियाँ फटी रहती हैं ना, उसका भी इंशाल्लाह आज हम हल निकाल देते हैं। और ये हल बहुत ही सस्ता सा है, सारी चीज़ें आपके किचन में मौजूद हैं, बस आपने निकालना है, इनको मिक्स करके अप्लाई करना है। तो इसके लिए सबसे पहले चीज़ जो हमें चाहिए होगी वो है वैसलीन। वैसलीन हर घर में मौजूद होती है, हमारी स्किन को सॉफ्ट करने में, इसके अंदर मॉइस्चर पैदा करने में और जो फटी फटी सी चीज़ें हैं जैसे कि एड़ियाँ वगैरह और हाथ, इसके जो फटापन है उसको दूर करने के लिए वैसलीन बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव साबित होती है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। ख़ास तौर पर सर्दियों में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे हमने वैसलीन एक चम्मच ले लिया है और उसी तरह एक चम्मच हम ले लेंगे मीठा सोडा। तो वैसलीन और मीठा सोडा दोनों को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, मिला लेंगे और अच्छे से यकजा करेंगे। बस मिलाने में थोड़ी सी आपको दुश्वारी होगी क्योंकि वैसलीन के अंदर कोई भी चीज़ मिक्स करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आपने इसे घबराना नहीं है, बस अच्छे से मिक्सिंग करते जाना है। और अगर आपको लगे कि यहाँ पे मिक्सिंग आपको चम्मच से अच्छे तरीके से नहीं हो रही है तो आप क्या करें, इस चम्मच को हटा लें और अपने फिंगर की मदद से इसकी अच्छी सी मिक्सिंग कर लें। दो चीज़ों को हमने मिक्स किया है, वैसलीन को और मीठा सोडा को। और जब ये दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं तो इसके अंदर एक चम्मच हमने शामिल कर दिया है लीमू का रस। लीमू का रस क्या करेगा कि अगर आपके हाथों में कोई दाग धब्बे हैं या आपके हाथ थोड़े से गंदमी हैं, मैले मैले से हैं, तो उसकी मैल को दूर करने के लिए इसका कोई सानी नहीं है। तो हाथों की सफाई, पाँव की सफाई के लिए भी लीमू का इस्तेमाल किया जाता है। याद रहे बस लीमू को आप फेस पे कम ही अप्लाई किया करें क्योंकि इसके अंदर बहुत हार्ड किस्म के केमिकल्स होते हैं। तो इस वजह से कोशिश करें कि इसके हाथ और पाँव पे ही अप्लाई करें या उन जगहों पे अप्लाई करें जो यहाँ पे डार्क सर्कल्स होते हैं, हमारे कुछ ऐसे हिस्से कि जो छुपे रहते हैं और हमें नज़र नहीं आते, लेकिन वहाँ पे जगह डार्क हो जाती है, तो उस पर यहाँ पे आप लीमू अप्लाई कर सकते हैं। तो एक चम्मच हमने लीमू का भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स किया है। ये देखें कितने अच्छे से मिक्सिंग हो चुकी है। तो कोई भी आप जार ले लें, कोई भी इस तरह की बोतल ले लें, ये स्लाइम की बोतल है, जो बच्चे स्लाइम यूज़ करते हैं उसको फेंक देते हैं, तो आप इसको रख लें, इसके अंदर इसको डाल लें। कैंडी वाली बोतल भी होती है, उसके अंदर भी डाल सकते हैं। बस छोटी सी एक बोतल में इसको डाल के फ्रिज में रख लें या बाहर रख लें, इंशाल्लाह ये ख़राब नहीं होगी। एक हफ़्ते तक, दो हफ़्ते तक इसको आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
और जैसे ही ये मटेरियल ख़त्म हो, आप दोबारा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको अप्लाई करने का तरीका भी मैं आपसे शेयर करती चलूँ, इसको अप्लाई कैसे करना है, इस बॉटल को बंद करके आप रख लें और जो मटेरियल आपके पास जिस चीज़ के अंदर भी आपने इसको मिक्स किया ना, उसके अंदर ये काफ़ी हद तक वैसलीन बची होगी, तो उसी बॉटल को या उस बर्तन को, कंटेनर को साफ़ करते हुए आप ये सारी वैसलीन हाथों पे अप्लाई कीजिए, पाँव पे अप्लाई कीजिए और इसको हल्का हल्का सा रब कर लीजिए। हल्का हल्का सा आप रब कीजिए, जहाँ पे आपको लगे कि थोड़े डार्क सर्कल्स हैं हाथों पे या पाँव पे, तो उनके ऊपर भी आप इसको अप्लाई कीजिए। ये देखें कितना ज़्यादा मटेरियल इस कंटेनर से निकल रहा है। इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लें और इसको हल्के हल्के से रब कीजिए। किसी दावत पे, शादी या फंक्शन पे भी जा रहे हैं तो आप इस बाम को बनाकर रख लीजिए और अप्लाई कीजिए। आपके हाथ बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी हो जाएंगे, गोरे भी हो जाएंगे, जो दाग धब्बे हैं इंशाल्लाह दूर हो जाएंगे। तो अच्छे तरीके से आपने इसको लगाना है, तकरीबन चंद सेकंड के लिए इसको ज़रूर रब करना है ताकि वैसलीन का और जो मीठा सोडा हमने इसमें शामिल किया है, लीमू शामिल किया है, तो उसका असर सारा हाथों पे और आ सके। और अगर पाँव पे लगा रहे हैं तो पाँव के एरिया को अच्छे से कवर कर दें, जहाँ पे आपको लगे डार्क सर्कल्स हैं वहाँ पे भी इसको अच्छे से रब कर दीजिए। तो आपने पूरा अप्लाई करना है, पूरा कवर करना है इसको इस वैसलीन की मदद से। और अगर आपकी स्किन थोड़ी ड्राई है तो लीमू का रस आप थोड़ा कम यूज़ कीजिएगा। अगर आपकी स्किन थोड़ी ऑयली है तो आपने वही मिकदार लेनी है, एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच वैसलीन और एक चम्मच मीठा सोडा। तो इसको सर्दियों में बनाकर रख लें, रात को अप्लाई कीजिए और मॉर्निंग टाइम इसको धो लें या आप दो से तीन घंटे के लिए इसको लगा रहने दें। लगाने के बाद इसको कवर कर दें। अगर आपके पास ग्लव्स हैं ग्लव्स चढ़ा लें, अगर ग्लव्स नहीं हैं तो आप किसी भी शॉपिंग बैग या किसी भी कपड़े की मदद से इसको कवर कर लीजिए अपने हाथों को या पाँव को। और उसके बाद आपने इसको कम अज़ कम अगर ओवरनाइट के लिए नहीं कवर कर सकते तो दो से तीन घंटे के लिए लगा कर ज़रूर छोड़िएगा। इंशाल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट आएगा। दावतों पे जाना चाहते हैं, शादियां अटेंड करनी है तो इससे बेहतरीन remedy नहीं है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे चूँकि हम हाथों पे इसको अप्लाई कर चुके हैं तो इस वजह से इसके ऊपर हम ग्लव्स चढ़ाएंगे। इसको तीन से चार घंटे के लिए ऐसे छोड़ देंगे। उसके बाद जब आप इसको धो लेंगे तो यकीन मानिए बस बहुत ही वाज़ेह फ़र्क आपको नज़र आएगा। बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन आपके हाथ आपको महसूस होंगे। तो आपको मेरी ये remedy कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी remedy अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक फ़ौरन से पहुंच सके, जो बिल्कुल फ्री है। तो बहुत ही सस्ते में बहुत ही कीमिया किस्म की ये remedy है। आपने भी इसको बनाना है, इसको अप्लाई करना है और इसके रिज़ल्ट्स के बारे में मुझे फीडबैक भी दीजिएगा कि आपको इसके कैसे रिज़ल्ट मालूम हुए। इंशाल्लाह आप बिल्कुल भी मायूस नहीं होंगे। इसके साथ ही वक्त इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होंगे इंशाल्लाह एक नई remedy के साथ, नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।